Israel और फिलिस्तीनी conflict दुनिया के सबसे लंबे समय तक चलने वाले और सबसे विवादास्पद conflict में से एक है। मूल रूप से यह दो आंदोलनों यहूदी और फिलिस्तीनी के बीच conflict है, जो एक ही जगह पर दावा करते हैं। लेकिन यह कहानी उससे कहीं अधिक जटिल है, जिसमें दोनों पक्षों और उनके रक्षकों द्वारा छोटे और बड़े हर तथ्य और हिस्टोरिकल डिटेल पर मुकदमा चलाया जा रहा है। जानते हैं आज के video में कि ये लड़ाई क्यों शुरू हुई और ये लोग क्यों इतने सालों से लड़ रहे हैं। Israel दुनिया का एकमात्र यहूदी राज्य है जो मेडिटरेनियन सागर के ठीक ईस्ट में है। फिलिस्तीनी अरब आबादी जो उस भूमि से आती है जिस पर अब Israel कंट्रोल करता है, इस क्षेत्र को फिलिस्तीन के रूप में बताता है और उसी जगह पर या उसके कुछ हिस्से पर उस नाम से एक राज्य स्थापित करना चाहता है। Israel फिलिस्तीनी conflict इस बात पर है कि कौन सी जमीन किसे मिलती है और इसे कैसे डिवाइड किया जाता है। हालांकि यहूदी और अरब मुस्लिम दोनों ही इस जमीन पर अपना दावा कुछ हजार साल पुराना बताते हैं। यूरोप में पर्सिक्यूशन से भाग रहे यहूदी उस समय ओटोमन और बाद में ब्रिटिश साम्राज्य में एक अरब और मुस्लिम बहुल क्षेत्र में एक राष्ट्रीय मातृभूमि स्थापित करना चाहते थे। अरबों ने जमीन को अपना अधिकार मानकर विरोध किया। 1967 का युद्ध आज के conflict के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसने Israel को West Bank और गाजा पट्टी के नियंत्रण में छोड़ दिया, दो क्षेत्र जहां बड़ी फिलिस्तीनी आबादी रहती है। आज West Bank फिलिस्तीनी अथॉरिटी के कंट्रोल में है और Israel के कब्जे में है। यह इजरायली सैनिकों के रूप में आता है जो फिलिस्तीनी आंदोलन और गतिविधियों पर इजरायली सुरक्षा प्रतिबंधों को लागू करते हैं और इजरायली बसने वाले यहूदी जो West Bank में लगातार बढ़ते समुदायों का निर्माण करते हैं, जो प्रभावी रूप से फिलिस्तीनियों को जमीन देने से इनकार करते हैं। गाजा पर एक इस्लामी कट्टरपंथी पार्टी hamas का कंट्रोल है और इस पर इजरायली नाकाबंदी है, लेकिन जमीनी सेना का कब्जा नहीं है। आज इस conflict को हल करने का सलूशन जो बताया गया थे वो थे Two-State Solution, जिसके बाद Palestine एक इंडिपेंडेंट स्टेट होगा कजा और West Bank में बाकी की जमीन को Israel के पास छोड़ देगा। ये प्लान सिर्फ कागज पर ही होने लायक दिखता है।
असल में अप्लाई करना बहुत मुश्किल है। जानते हैं कि ये सोल्यूशन कभी अप्लाई क्यों नहीं किया गया? ये सोल्यूशन कभी अप्लाई इसलिए नहीं हो सकता है और इसकी चार बड़ी वजह है। सबसे पहले वजह है बॉर्डर। इस बात पर कोई सहमति नहीं है कि दोनों राज्यों को विभाजित करने वाली रेखाएं कैसे खींची जाएं। कई लोग कहते हैं कि सीमाओं पर 1967 से पहले की रेखाएं होनी चाहिए। 1967 में Israel अरब युद्ध में Israel ने सिनाई पेनिनसुला, गाजा पट्टी, West Bank, Old City of Jerusalem and Golan Heights पर कब्जा कर लिया। Israel इन जगह को छोड़ने को तैयार नहीं है। इसने 1982 में सिनाई को इजिप्ट को लौटा दिया। इसके अलावा West Bank में इजरायली बस्तियों का भी सवाल है। जो दूसरी प्रॉब्लम है वो सबसे बड़ी और असल प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम है जेरूसलम का। Israel और फिलिस्तीनी दोनों जेरूसलम को अपनी राजधानी होने का दावा करते हैं और इसे अपने धर्म और संस्कृति का केंद्र बताते हैं। जेरूसलम के अंदर आता तीन धर्मों के मानने वाली जगह जिसको मुस्लिम मस्जिद अल अक्सा बुलाते हैं। यहूदी इसे हर है बाइट और टेम्पल माउंट और क्रिश्चियन इसे कनैट्स टेम्पलर बुलाते हैं। तीनों धर्म के लोगों का मानना है कि ये जगह उनके धर्म की है। चौथा मुद्दा है सिक्योरिटी। सुरक्षा संबंधी चिंताएं Israel के लिए भी केंद्रीय है, क्योंकि गाजा पट्टी को कंट्रोल करने वाले hamas जैसे आतंकवादी समूहों द्वारा इसे लगातार परेशान किया जा रहा है। गाजा में hamas और अन्य इस्लामी समूह समय-समय पर Israel में रॉकेट लॉन्च करते हैं। इसके अलावा Israel के अंदर फिलिस्तीनी हमलों की भी चिंता है। इस साल मार्च और अप्रैल में Israel के अंदर फिलिस्तीनी हमलों में कम से कम 18 इजरायली मारे गए। इस अवधि में कुल 27 फिलिस्तीनी भी मारे गए, जिनमें Israel के अंदर हमले करने वाले लोग भी शामिल थे। इतने सालों से चल रही लड़ाई आज इस मकाम पे पहुंच गई है कि आज फिर से hamas ग्रुप ने ग़ज़ा पर हमला बोल दिया है। जैसे ही hamas समूह ने युद्ध की शुरुआत की घोषणा की, गाजा पट्टी में फिलिस्तीनी ने शनिवार को दक्षिणी Israel में एक घुसपैठ शुरू कर दी और राष्ट्र में 20 मिनट के पहले हमले में 5000 से ज्यादा मिसाइलें दागी। जवाब में Israel ने गाजा में ठिकानों पर हमला करना शुरू कर दिया, जिससे भयंकर war शुरू हो गई है।
hamas कमांडर सलाह अरौरी के अनुसार ये ऑपरेशन मासूम लोगों को जो इतने सालों से मारा जा रहा और उनकी जमीन पे कब्जा कर रहे हैं, उसके खिलाफ है। उन्होंने दावा किया कि लड़ाके यरूशलेम में अल-अक्सा मस्जिद और Israel द्वारा रखे गए हजारों फिलिस्तीनी कैदियों की रक्षा कर रहे थे। एक दिन पहले hamas ने घोषणा की थी कि लोगों को कब्जा खत्म करने के लिए एक रेखा खींचनी होगी और Israel अभी भी फिलिस्तीनी पर अत्याचार कर रहा है, विशेष रूप से यरूशलेम में अल-अक्सा के आसपास। आप कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको क्या लगता है, आप किसको सपोर्ट करते हैं, आप क्या चाहते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करें। मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगी।
Thank you for your love.